Hello everyone, house of legal studies में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आनंद मिश्रा और आज हम बात करेंगे impeachment of president of India के प्रोसेस को। अगर आप भी मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम और Unacademy आईडी आपको दिख रही होगी और डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Impeachment प्रोसेस को देखें तो जब हमने इलेक्शन प्रोसेस पढ़ा था, इलेक्शन, तो उस केस में आपको दिखेगा कि जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबलीज के और हाउस ऑफ पार्लियामेंट्स के, वो लोग वोट, वोटिंग राइट होता है उनके पास। लेकिन जब impeachment की बात करते हैं, जब रिमूव करना है प्रेसिडेंट को, तो उस केस में all the members of both the houses of parliament की बात करना है। इसका मतलब क्या है कि जो लोकसभा के टोटल मेंबर्स हैं और राज्यसभा के आपको मेंबर्स देखने को मिलेंगे, ये दोनों मिलके ही क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक्सक्लूड किया जाता है जिन मेंबर्स को, वो कौन से हैं, all members of legislative assemblies और लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के सारे मेंबर। देखिए लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के जो मेंबर होते हैं उनको तो वोटिंग राइट भी नहीं होता है जब इलेक्शन की बात करते हैं हम लोग, लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबलीज में जो इलेक्टेड मेंबर्स थे वो उनको वोटिंग राइट था, वोटिंग राइट्स थे उनके पास जब इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का। लेकिन रिमूवल केस में इनको भी कोई राइट नहीं दिया गया है। और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स जो हाउस ऑफ पार्लियामेंट के थे, जिनको इलेक्शन में इंक्लूड नहीं किया गया था, लेकिन रिमूवल के केस में उनको भी इंक्लूड किया जाता है। तो इसका मतलब क्या है, दोनों हाउसेस, अपर हाउस और लोअर हाउस, रिमूव करते हैं प्रेसिडेंट को। अब ग्राउंड्स की बात करें, किन ग्राउंड्स पे आप रिमूव कर सकते हो, इम्पीच कर सकते हो president of India को, तो एक ही ग्राउंड है यहाँ पे, only for violation of the constitution. अब ये constitution का वायलेशन करने के केस में ही आप इम्पीच कर सकते हो president of India को, और कोई ग्राउंड नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और एज सच कोई constitution का वायलेशन क्या क्या होगा प्रोसेस, वो भी नहीं डिसाइड किया गया है, ठीक है। तो वो डिस्क्रिप्शन लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स की है कि किस एस्पेक्ट को वो लोग वायलेशन ऑफ constitution मानते हैं, तो उसी बेसिस पे क्या कर सकते हैं वो लोग इम्पीच कर सकते हैं president of India को। अब impeachment प्रोसेस स्टार्ट कैसे होता है, एक चार्ज प्रेफर किया जाता है एक किसी हाउस में, या तो वो लोकसभा करेगी चार्ज या राज्यसभा प्रेफर करेगी, वो कोई भी हाउस कर सकता है, इनिशिएट कर सकता है उस चार्ज को, ठीक है। तो वो कैसे होगा, प्रपोजल के फॉर्म में होगा एक चार्ज, जो कि चौदह दिन प्रायर नोटिस आप दोगे राइटिंग में, ठीक है, कि क्यों हमने चार्ज मूव किया है, क्यों प्रपोजल ला रहे हैं, और उसमें मिनिमम आपको वन फोर्थ मेंबर्स जो होंगे उस पर्टिकुलर हाउस के, ठीक है। अगर लोकसभा प्रपोजल लेके आता है तो उस केस में लोकसभा की वन फोर्थ होंगे, और राज्यसभा लेके आते हैं चार्ज तो उसमें राज्यसभा के टोटल मेंबर्स का वन फोर्थ होगा, ठीक है। क्लियर है ये पॉइंट। तो वन फोर्थ मेंबर लेके आते हैं और फोर्टीन डेज नोटिस आपको देना पड़ता है राइटिंग में, प्लस प्रपोजल के फॉर्म में होता है, इसे चार्ज कहते हैं। अब ऐसे केस में क्या होगा आगे, जब चार्ज प्रेफर कर दिया जाएगा उसके बाद रेजोल्यूशन पास होगा उसी हाउस में जो चार्ज लेके आया है, और मेजोरिटी कितनी होनी चाहिए, not less than two third, अब ये टू थर्ड का मतलब क्या है आपको, two third of total membership देखने को मिलेगा। इसका मतलब प्रेजेंट से नहीं है, जो टोटल नंबर ऑफ हाउस में मेंबर्स होते हैं 250 अगर नॉर्मली राज्यसभा में मेंबर्स हैं अगर, ठीक है, तो उसमें से क्या होगा, 250 में से आपका टू थर्ड मेंबर्स अगर वोटिंग में अगर मान लीजिए टू थर्ड से कम प्रेजेंट होते हैं और 100 के 100% लोग उसको अगेंस्ट में वोट दे देते हैं, तब भी वो प्रपोजल पास नहीं होगा, ठीक है, रेजोल्यूशन पास नहीं होगा। क्योंकि आपको क्या है, मेंबर्स देखने हैं कि मिनिमम मेंबर्स कितने होने चाहिए, टू थर्ड टोटल। ये 250 का आप देखोगे कि टू थर्ड अगर पास कर देते हैं तब वो प्रपोजल रेजोल्यूशन पास होगा। जब एक हाउस में रेजोल्यूशन पास हो जाता है टू थर्ड मेजोरिटी से, ठीक है, टोटल मेंबरशिप का मेजोरिटी होता है, अगर पास हो गया एक हाउस में, अगर मान लीजिए हमने राज्यसभा में पास हो गया, तो दूसरा हाउस कौन सा है, लोकसभा, जो कि इन्वेस्टिगेशन करेगा। तो हमेशा क्या होता है, दूसरा हाउस क्या करता है, इन्वेस्टिगेशन करता है चार्जेस में। अगर उनको क्या लगता है चार्जेस को वो डिसमिस कर देते हैं, चार्ज उनको सही नहीं लगता, तो उस केस में आगे इम्पीचमेंट प्रोसेस नहीं चलेगा, ठीक है, वोटिंग नहीं होगी। लेकिन अगर उनको लगता है कि जो चार्जेस हैं वो सही हैं, ठीक है, इंक्वायरी की है उन्होंने, इन्वेस्टिगेशन किया है, तो उस बेस पे पाया है कि ठीक है चार्जेस जो है वो सस्टेन करते हैं, तो उस केस में आगे रेजोल्यूशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अब दूसरे हाउस में भी रेजोल्यूशन प्रोसेस जो देखोगे आप वो सेम ही होगा। वोटिंग जो होती है वो टू थर्ड मेजोरिटी होता है टोटल मेंबरशिप का, ठीक है, जितने टोटल मेंबर हैं उसके टू थर्ड मिनिमम मेंबर्स अगर यस कह देते हैं तो उस केस में क्या है, प्रेसिडेंट को इम्पीच कर दिया जाएगा, ठीक है। और अगर नो हो जाता है तो उस केस में इम्पीचमेंट आपकी नहीं होती है, क्लियर है। और जिस दिन वोटिंग होता है उसी टाइम पे मान लिया जाता है कि वो प्रेसिडेंट को इम्पीच कर दिया जाता है, ठीक है, उसके लिए कोई और सेपरेट ऑर्डर नहीं आएगा। जिस दिन आपका वोटिंग हो गया, रेजोल्यूशन पास हो गया, ठीक है, उसी दिन रिमूव कर दिया जाता है president of india को। अगर आप भी पीसीएस जे की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उस केस में Unacademy आपको platform प्रोवाइड कर रहा है। अगर आपको भी Subscription लेना है तो उस केस में ANANDSIRLIVE code use कर सकते हैं, जिसमें आपको 10% का ऑफ मिलेगा।
पेड क्लासेस के साथ Unacademy आपको फ्री क्लासेस भी देता है जो कि लाइव होती हैं, जिसमें Indian contract act, CPC, jurisprudence, Hindu law, constitutional law, CrPC, local laws, Indian penal code और एविडेंस सेट के अलावा अदर क्लासेस भी अवेलेबल हैं यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट भी। यहाँ पे आपको अलग-अलग फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस का कॉन्सेप्ट है। आपके क्लास के बीच में ही पोल का ऑप्शन आता है, रेज अ हैंड का भी ऑप्शन यहाँ पे लाइव क्लासेस में दिया गया है कि कोई भी डाउट हो तो ऑन द स्पॉट आप पूछ सकते हैं। इसके साथ ही आपको नोटिफिकेशन आपकी अवेलेबल रहेगी हमेशा। लेक्चर्स के जो नोट्स होते हैं वो पीडीएफ फॉर्म में आपको क्लास के बाद अवेलेबल होते हैं और आप कहीं से भी क्लास ले सकते हैं, कभी भी क्लास ले सकते हैं आप।
प्लस Subscription के बेनिफिट की बात करें तो इंडियाज़ के बेस्ट एडुकेटर्स आपको एक, एक ही platform पर मिलते हैं। इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होती हैं, live test and quizzes conduct कराए जाते हैं। उसके साथ ही आपका जो पीडीएफ फॉर्म है वो नोट्स आपको अवेलेबल हो जाता है हर क्लास का।
एक सितंबर से absolute law 1.0 one year inclusive batch for judiciary exam start होने वाला है, जिसकी ड्यूरेशन एक साल होने वाली है, जिसमें आनंद मिश्रा सर, हर्ष बिहारी सर और डी के राय सर लेंगे इस बैच को।
T twenty mock test series भी अवेलेबल है, जो कि IPC Monday, CrPC Tuesday, CPC Wednesday और एविडेंस एक्ट थर्सडे को नौ से साढ़े नौ क्लासेस होती हैं। इसके बाद ही फ्राइडे को मिक्स सब्जेक्ट का एमसीक्यू कंडक्ट कराया जाता है। पेड Subscription के प्लान की बात करें जो कि एक महीने से लेके चौबीस महीने तक अवेलेबल है, तो आप अपने अकॉर्डिंग प्लान ऑप्ट कर सकते हैं, जिसमें लेकिन अगर आप Anand sir live code use करते हैं तो आपको कोई भी प्लान हो तो उसमें आपको टेन परसेंट फ्लैट ऑफ मिल जाएगा। इसके साथ ही यूट्यूब पे भी Unacademy judiciary live classes conduct कराता है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके बाद आप टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ सकते हैं।
अब उस रेजोल्यूशन का इफेक्ट क्या होगा, ठीक है, तो जो president of India होते हैं, president of India, ठीक है, उनको सेम डे रिमूव कर दिया जाता है, सेम डे रिमूव कर दिया जाता है जिस दिन रेजोल्यूशन सेकेंड हाउस में पास होगा। इसके साथ ही जितने उन्होंने काम किए होंगे, ठीक है, अपनी टर्म में, वो सारे क्या होंगे, वैसे काम वैलिड होंगे। क्लियर है? कोई भी उनका जो वर्क है वो इनवैलिड नहीं होगा, वो सारे काम जो उन्होंने किए हैं, जो ऑर्डर पास किए हैं, मान लीजिए कोई बिल पास किया, सबको वैलिड कंसीडर किया जाएगा। क्लियर है? इसका मतलब उससे पहले के जितने भी काम किए हैं जब ऑफिस में थे वो, चाहे वो एक साल रहे हो, दो साल रहे हो, कोई लिमिट में नहीं है, ठीक है, पाँच साल से पहले ही impeachment होता है आपका, तो उस केस में सारे काम आपके वैलिड होंगे। आपको impeachment प्रोसेस समझ आ गया होगा, लेकिन इसके बाद भी कोई आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। इसके साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.